जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, सूर्य का किसी भी राशि में प्रवेश करना संक्रांति कहलाता है और जब सूर्य धनु राशि में प्रवेश करता है तो उसे धनु संक्रांति कहते हैं। ये समय शुभ नहीं माना जाता है। ये समय पौष मास का होता है, जिसे खरमास या मलमास भी कहा जाता है। माना जाता है कि इस मास में सूर्य देवता के रथ घोड़ों की जगह गधे खींचते हैं। इस मास में नए काम की शुरुआत नहीं की जाती और इस मास में शुभ काम भी बंद हो जाते हैं। शादी, जनेऊ, गृह प्रवेश, बहू का गृह प्रवेश, बड़ी पूजा पाठ, सगाई, गोद भराई, गृह निर्माण आदि जैसे कार्य नहीं किए जाते हैं या नई वस्तुओं का खरीदना, घर में कार आदि का खरीदारी, ये सब भी नहीं की जाती। नए व्यापार का आरंभ आदि करना भी अच्छा नहीं माना जाता। दोस्तों, ये स्थिति लगभग एक महीने की होती है। सूर्य धनु राशि में जब प्रवेश करता है, जिसके बाद सभी तरह के शुभ कार्य वर्जित हो जाते हैं। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार 16 दिसंबर 2022 दिन शुक्रवार को सूर्य धनु राशि में प्रवेश करेगा, जिसके साथ ही खरमास 2022 का प्रारंभ हो जाएगा, जो कि एक महीने तक रहेगा। आपको बता दें कि ज्योतिष के अनुसार 16 दिसंबर 2022 दिन शुक्रवार को सुबह दस बजकर ग्यारह मिनट पर सूर्य धनु राशि में प्रवेश करेगा, जिसके बाद अगले एक महीने तक कोई भी मांगलिक कार्य नहीं किए जाएंगे। दोस्तों, 14 जनवरी 2023 दिन रविवार को रात आठ बजकर सत्तावन मिनट पर सूर्य धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करेगा और इसी के साथ 15 जनवरी 2023 से मांगलिक कार्य दोबारा शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, खरमास को हमारे हिंदू धर्म में विशेष मान्यता दी गई है। ऐसी मान्यता है कि यदि कोई भी व्यक्ति खरमास में अपने प्राण त्यागता है तो उसे निश्चित ही नर्क में निवास मिलता है। जब भीष्म पितामह सरसैया पर लेटे होते हैं, लेकिन खरमास होने के कारण वे अपने प्राण एक माह तक नहीं त्यागते हैं। जैसे ही सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं, तब भीष्म पितामह ने अपने प्राण त्याग दिए थे। आपको बता दें कि इस मास में सूर्य देवता की पूजा करने का विशेष महत्व है। इस माह में सूर्य नारायण की पूजा करना विशेष फलदायी माना गया है। खरमास के महीने में नया कार्य शुरू नहीं करें। ऐसा माना जाता है कि इससे आपकी आर्थिक स्थिति मुश्किल में पड़ जाती है। मान्यता है कि इस महीने शुरू किए गए सभी कार्य बीच में रुक जाते हैं, उसमें सफलता नहीं मिलती।
दोस्तों, खरमास में बच्चे का मुंडन भी नहीं करना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि मलमास में बच्चों का मुंडन करने से उसकी तबीयत बिगड़ सकती है। आपको बता दें कि मलमास में भगवान विष्णु की पूजा करने के साथ साथ धार्मिक स्थलों पर स्नान दान आदि करने का भी विशेष महत्व है। इस पूरे महीने प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करके भगवान विष्णु का केसर युक्त दूध से अभिषेक करें व तुलसी की माला से 11 बार विष्णु जी के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करें। इसके अलावा इस महीने में पीपल की पूजा करना भी शुभ माना जाता है। इस महीने में भगवान सूर्य नारायण की पूजा का विशेष महत्व है। आप प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर एक तांबे के लोटे में शुद्ध जल भरकर लाल पुष्प, लाल चंदन, अक्षत मिलाकर जल अर्पित करें। इसके अलावा इस पूरे महीने आप भगवत पुराण, रामचरितमानस, सुंदरकांड, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने से आपको शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।